I am sure कि अब तक आपने Google merchant account पे अपना account बना कर ये भी देख लिया होगा कि एड्स किस तरीके से बनाई जाती हैं और किस तरीके से अपीर हो रही होती हैं सर्चिन अपरक्ट में लेकिन एक चीज जो बड़ी जुरूरी है यहां समझना कि कौन से वो फ्री लांसिंग प्रॉजेक्ट्स हैं जो टेक्निकली आपको मिल रहे होंगे Google merchant account के रिलेटेट उस पे आज हम इस सेशिन के तो ज़रा थो कर लो what actually is a product feed news feed याद है आपको कौन से platform में हुआ करती है Facebook के ओपर इसी तरीके से Google product listing ads जो है वो product feed के तुरू चल रही होती है जिसके अंदर आप continuous update कर रहे होते हैं product information को आप images एड कर रहे होते हैं आप description दे रहे होते हैं तो freelancing के अंदर आपको जो client है वो यह आपको कह रहा होता है कि भाई आपने monthly basis के ओपर हमारे पूरे product catalog को manage करना है which actually intern is called product feed जी Google की जबान के अंदर और वो आपको करना पड़ता है आप उसमें जिसा मैंने पहले होता है कि image description तो कर रहे होते हैं लेकिन at times वो image और description आपको खुद बनाना पड़ रही होती है client आपको वो चीजे नहीं दे रहा होता तो उसके अंदर आपको काम जब थोड़ा सा ज्यादा बढ़ जाता है लेकिन वो तमाम catalog जब manage होगा वो directly associate होगा किस चीज के साथ आपकी ads के साथ ज client जो है वो आपको कहते है कि भाई आपको digital marketing आती है मुझे तो आती नहीं है तो आप मेरी campaigns को design करते हैं मैं आपको ये भी बंदा दे रहता हूं कि जो product feed आपको update करके देता रहेगा आप सिर्फ मेरी campaign design करते हैं तो फिर आप as a specialist of google shopping product listing ads उसको campaign design करके दे रहे होते हैं daily basis पे monthly basis के ओपर कि जो वो फिर run कर रहा होता है अगर वो product feed की भी आपको project दे देता है कि project catalog को manage करना है साथ-साथ आपने campaigns को भी run करनी है तो that's actually very good because you will have a full control of google merchant account of the client तो आप तमाम उसकी जो चीज़े हैं उसको फिर manage कर रहे होंगे और last के अंदर जो अक्से commonly projects आपको मिल रहे होते हैं उसके अंदर ही होता है कि आपको client कह रहा होता है कि जो different shopping के platforms हैं जिसमें most common हमारे पास दुनिया में eBay है Amazon है और Shopify है यह 3 most common online product selling websites है यह product selling platforms है कि जो use हो रही है Shopify का शायद आपने कभी नाम नहीं सुनो का because Shopify is actually not a website which is used to sell a product it is actually a platform यह selling platform है इसको बहुत सारी companies use कर रही होती है है अपनी product को बेशने के लिए वो integrate कर देती है अपनी website में most probably यह आप e-commerce के course में पढ़ेंगे dj skills में और wordpress के course में पढ़ेंगे किसरे किसे Shopify आपकी website के साथ हो रही होता है तो आप इन particular platforms को manage करके गूगल का जो product listing ad का section यह merchant ground है उसके साथ उसको merge कर रहे होते हैं और ads सला रहे होते हैं कि जो products इन websites पे appear हो रही होती हैं यह products भी आपको बहुत common मिलते हैं मुझे याद है एक time हुआ करते हैं जफरी रांसी की website पे Amazon और eBay related projects बहुत हुआ करते हैं कि हम आप eBay का product listing page यूज कर रहे होते होते हैं as a learning page और product catalog manage कर रहे होते होते हैं Google AdWords के अंदर यह Google merchant account के अंदर जहां जाके आप product की तमाम description images दे रहे होते हैं दोस्तों यह तीन most common type of projects हैं कि जो freelancing की दुनिया में exist करते हैं आपके लिए और सबसे ज़्यादा common उसमें वही है product catalog को manage करना और description को upload करना तो इन तमाम चीजों को जहन में रखें और freelancing की website के ओपर जाकर search करना शुरू करें कि कहां कहां यह project exist करते हैं और bidding करना शुरू करें हो सकता है आपको उनमें से कोई project मिल जाए and then you will eventually become a google shopping specialist और पर पूरी दुनिया में लोगों को help करेंगे उनकी product को advertise करने के लिए